नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। मैं रोहित शर्मा आप सभी के साथ एक बार फिर से जुड़ चुका हूं। दोस्तों, आज की ये वीडियो बनाने का बहुत ही ज़रूरी मकसद है और जितने भी रीसेलर है वो कंप्लीट इस वीडियो को देखना, क्योंकि अब तक जो इशू आ रहा था delivery का वो इशू सॉल्व हो चुका है। अगर आपने रीसेलिंग नहीं की या रीसेलिंग इतने टाइम से आपकी रुकी पड़ी है तो अभी हर प्रोडक्ट की delivery शुरू हो चुकी है और जितने भी एप्लीकेशन है, रीसेलिंग एप्लीकेशन है, उन सभी ने अलाउ कर दिया है कि आप अब रीसेलिंग शुरू से स्टार्ट कर सकते हैं और दोबारा से पहले की तरह रीसेलिंग कर सकते हैं हर प्रोडक्ट की। ऐसा नहीं कि बीच में एक चीज़ आई थी कि एसेंशियल आइटम या डेली नीड्स के प्रोडक्ट की delivery हो सकती है, लेकिन अभी हर टाइप के प्रोडक्ट की आप delivery करा सकते हैं। तो जितने भी लोग हैं जो रीसेलिंग कर रहे हैं MEESHO से, GLOWROAD से, हाईवॉच से, सभी रीसेलिंग एप्लीकेशन ने अप्रूवल दे के रखा है। और आपको बताना चाहूँगा कि जितने भी सप्लायर हैं, सेलर हैं इन प्लेटफॉर्म पर, उनको भी मेल भेज दिया गया है कि आप भी आ, अपना रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करो कि आप अभी प्रोडक्ट की delivery करा सकते हैं या नहीं, आप अपने प्रोडक्ट का गोडाउन को ओपन करके काम स्टार्ट कर सकते हैं या नहीं। लेकिन कुछ कंडीशन रखी गई हैं, उन कंडीशन को भी समझना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है हम लोगों को, और जितने भी सेलर सप्लायर हैं उनको भी समझना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों, ऐसा नहीं कि हर एरिया में delivery होगी, ये तो मैंने बोल दिया कि हर प्रोडक्ट की delivery होगी, लेकिन हर एरिया में delivery नहीं होगी। जैसा कि आपको पता होगा, गवर्नमेंट ने एरिया को डिफाइन कर दिया है तीन कैटेगरी में, जिनमें ग्रीन जोन आ रहा है, ऑरेंज जोन आ रहा है, इसके अलावा रेड जोन आ रहा है। तो जो रेड जोन वाले एरिया होंगे, जो कि कोरोना वायरस से ज़्यादा संक्रमित एरिया हैं, उनमें किसी भी प्रोडक्ट की delivery नहीं होगी एसेंशियल आइटम्स को छोड़कर। और बाकी के जो ग्रीन और ऑरेंज हैं उन एरिया में हर प्रोडक्ट की delivery होगी। मतलब जो एरिया बंद है, लॉकडाउन करके रखा है, या जो एरिया को कर्फ्यू लगा के रखा है, या जो एरिया टोटली बंद करके रखी हैं, उन जगह पे अभी भी किसी भी प्रोडक्ट की delivery नहीं होगी। लेकिन कुछ जगह ऐसी हैं जहां पे delivery ऑन कर दी गई है रेड जोन में भी, जैसे कि दिल्ली है, दिल्ली में अभी काफ़ी ज़्यादा कोरोना के मरीज पाए गए हैं, लेकिन वहाँ पे बस वगैरह स्टार्ट कर दी गई हैं, मार्केट खोल दी गई हैं, दारू के ठेके खोल दिए गए हैं, ऐसी बहुत सारी चीज़ें खोल दी गई हैं। इसलिए आपको ये देखना होगा कि हाँ, हम जहाँ पे प्रोडक्ट भेज रहे हैं वो कौन सा एरिया है, क्या वो रेड जोन में आ रहा है। अगर रेड जोन में नहीं आ रहा तो आप ऑर्डर लगा सकते हैं। अगर कोई एसेंशियल आइटम का ऑर्डर है और वो रेड जोन में आ रहा है एरिया, तो भी आप ऑर्डर लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। Essential item, daily need product, food और इससे जुड़े हुए चीज़ें जो कि डेली यूज लाइफ में आती हैं, तो उनका ऑर्डर आप अभी भी रेड जोन एरिया के लिए भी लगा सकती हैं। लेकिन जो फैशन से रिलेटेड प्रोडक्ट हैं, ब्यूटी केयर प्रोडक्ट हैं, ज्वेलरी है, गारमेंट से रिलेटेड प्रोडक्ट है, या इनसे जुड़े हुए और भी जो प्रोडक्ट हैं, उनकी delivery रेड जोन को छोड़ के बाकी सभी एरिया में करा सकती हैं। अब भाई ये शुरू तो हो गया, लेकिन अभी आपको क्या करना है, आपको एक लिस्ट बना लेनी है। लिस्ट बना के आपको स्टेट वाइज अगर देखो आप जिस भी स्टेट में प्रोडक्ट अपलोड कर रहे हो, जैसे कि फेसबुक मार्केट के प्लेस के थ्रू कर रहे हो या किसी और के, या अपने लोकल में सेल कर रहे हो, तो आप वहाँ की एक लिस्ट बना लीजिए कि कौन-कौन से एरिया ऐसे हैं जो रेड जोन में आ रहे हैं। केवल रेड जोन वाले एरिया लिख लीजिए, या आपको पीडीएफ भी मिल जाएगी अगर गूगल से आप डाउनलोड करना चाहें तो। उसके बाद किसी का ऑर्डर आता है तो आप देख ले लीजिए कि इसकी जो सिटी है वो कहीं रेड जोन में तो नहीं आ रही, क्योंकि अगर आप रेड जोन वाले एरिया के ऑर्डर लगाते गए जो कि फैशन प्रोडक्ट हैं, मतलब इसेंशियल आइटम को छोड़ के दूसरे प्रोडक्ट के ऑर्डर आप अगर लगाते हैं रेड जोन में, रेड जोन एरिया के लिए, अगर वो प्रोडक्ट delivery होते हैं या नहीं होते, कैंसिल होते हैं या ज़्यादा प्रोडक्ट कैंसिल होते हैं, तो आपकी सीओडी पे वो को इफ़ेक्ट पड़ सकता है, मतलब कैश ऑन delivery को इफ़ेक्ट पड़ सकता है, कैश ऑन delivery आपकी हटा दी जा सकती है। इसलिए आपको खुद ही सावधानी बरतनी पड़ेगी कि कौन सा एरिया रेड जोन में आ रहा है, कौन सा नहीं आ रहा है। आपको बताना चाहूँगा कि गवर्नमेंट ने ऑफिशियली इस चीज़ का अनाउंस कर दिया है फाइनली कि आप लोग अभी आप Courier Service का यूज कर सकते हैं। बहुत सारे यहाँ पर सप्लायर, होलसेलर ऐसे भी होंगे जो खुद ही प्रोडक्ट की delivery कराते हैं, तो उनको भी बताना चाहूँगा मोस्टली जो delivery वगैरह हैं उन्होंने Courier Service ऑन कर दिया है। इंडियन पोस्ट ने भी अपनी Courier Service ऑन कर दी है। ये एक कुछ कंडीशन रखी गई है, जैसे delivery कंपनी के लिए भी बोला गया है कि जो delivery कंपनियां अभी काम करेंगी उनका जो बंदा होगा वो सुबह जब भी ऑफिस से निकलेगा सामान को लेके तो उसका पूरा चेकअप होगा। चेकअप, चेकअप के अलावा उसके हाथ में मास्क होने चाहिए, ग्लव्स होने चाहिए और पूरा मतलब कवर होनी चाहिए उसकी बॉडी। अगली चीज़ कि वो जब भी प्रोडक्ट देगा तो कस्टमर से हाथ नहीं लगाएगा, वो उसके घर के बाहर गेट पे रख देगा और वो आके उसे उठा लेंगे। इसके अलावा जो पेमेंट है, पेमेंट ऑनलाइन एक्सेप्ट कर सकते हैं। उस टाइम पे भी जब आपकी डोर पे बंदा आता है तो आप उस टाइम पे भी उसे पेटीएम, फ़ोन पे, गूगल पे से कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप उसे कैश में पैसा दें। और इस तरीके से delivery पूरी चलेगी। चेकअप के बाद ही लोग जाएंगे, जो delivery बॉय होंगे वो प्रोडक्ट की delivery करेंगे। तो आपको बताना चाहूँगा कि जितने भी ट्रस्टेड और भरोसेमंद रीसेलिंग और ऑनलाइन अर्निंग एप्लीकेशन है उन सभी के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। आपकी क्या राय है इस फैसले को लेके? इससे कोरोना वायरस बढ़ भी सकता है, बहुत सारे अगर नेगेटिव पॉजिटिव पहलुओं की बात करें तो वो भी हो सकती हैं। वो आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन जरूर दबा देना, जिससे ऐसी अपडेट आपको आगे भी मिलती रहे। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।